आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके मोटोरोला फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन नहीं हो रहा है या फिर आपके मोटोरोला फ़ोन में प्ले स्टोर खुल नहीं रहा है तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो इसके लिए मोटोरोला फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन में सेटिंग्स में आने के बाद नीचे आइए। नीचे आएंगे तो अब ये ऐप्स आएगा, ऐप्स पे क्लिक करिए। यहाँ पे फ़ोन के सारे ऐप आएंगे तो नीचे ये सी ऑल ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। अब आपके फ़ोन के सारे ऐप आएंगे तो नीचे आइए। नीचे आएंगे तो आपके फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर आएगा, तो यहाँ पे ये प्ले स्टोर आ रहा है, तो आप ये गूगल प्ले स्टोर पे क्लिक करिए। प्ले स्टोर पे क्लिक करेंगे तो ऊपर ये फोर्स स्टॉप आएगा, इस पे क्लिक करिए, ओके करिए। नीचे स्टोरेज एंड कैशे पे क्लिक करिए, क्लियर कैशे पे क्लिक करिए, लेफ़्ट में क्लियर स्टोरेज पे क्लिक करिए, डिलीट या फिर ओके करिए। तो ये करने से कोई डेटा कुछ डिलीट रीसेट नहीं होता है। अब ये क्लियर स्टोरेज होने के बाद बैक आइए। अब बैक आने के बाद अपने फ़ोन को एक बार रीबूट करिए, बंद करके चालू करिए और अब चेक करिए मोटोरोला फ़ोन में आपका प्ले स्टोर काम कर रहा है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।